14 अप्रैल को पूरे देश में DrBhimrao BabasahebAmbedkar की 131वीं जयंती बड़े धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाई गई। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान रचयिता के साथ साथ भारतीय विधिवेता थे। वे कुशल राजनीतिज्ञ के अलावा दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक, इतिहासकार और अर्थशास्त्री भी थे। भारत रत्न DrBhimrao BabasahebAmbedkar की जयंती पूरे देश में मनाई जा रही है। AmbedkarJayanti के मौके पर देश भर में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में Mumbai से सटे MiraBhayander शहर में भी डॉक्टर अंबेडकर को श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए। मीरा रोड के काशीमीरा इलाके में DrBhimrao BabasahebAmbedkar द्वार और अन्य प्रतिमाओं का अनावरण किया गया। इस मौके पर बीजेपी के नेता प्रतिपक्ष प्रवीण दरेकर, बीजेपी जिला अध्यक्ष RaviVyas, पूर्व विधायक NarendraMehta और महापौर समेत कई नगर सेवक मौजूद रहे। इस दौरान बीजेपी नेता प्रवीण दरेकर से MiraBhayander बीजेपी में चल रहे अंतर्युद्ध के बारे में सवाल किए गए, जिसका उन्होंने माकूल जवाब दिया। ऐसा लगता है कि MiraBhayander महानगर पालिका के चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में अंतर्युद्ध शुरू हो चुका है। MiraBhayander बीजेपी दो गुटों में बढ़ती नजर आ रही है, जिसमें एक ग्रुप है NarendraMehta का तो दूसरा गुट है बीजेपी के जिला अध्यक्ष RaviVyas का। दोनों ने-, नेताओं के बीच पार्टी में वर्चस्व की लड़ाई इन दिनों देखने को मिल रही है। पिछले कुछ दिनों में RaviVyas के ग्रुप की ओर से NarendraMehta पर जमकर निशाना साधा गया था। तो ये तस्वीरें हैं MiraBhayander शहर की, जहां DrBhimrao BabasahebAmbedkar के जयंती के मौके पर पहुंचे थे विधान परिषद के प्रतिपक्ष नेता प्रवीण दरेकर, जिनके हाथों यहां उद्घाटन कार्यक्रम संपन्न हुआ।
जो भी मनमुटाव छोटा मोटा होएगा वो बंद होगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक डिसिप्लिन की पार्टी है और वो पार्टी डिसिप्लिन से ही चलेगी। अभी छोटा मोटा मनमुटाव होंगे तो हमारे घर है, कुटुंब है, सबको मिल बैठ के समझाएंगे, लेकिन पार्टी, पार्टी की।